बाबा साब अम्बेटकर ने देश का सम्विधान बनाया सम्विधान में लिखा उन्होंने की भारत के अंदर जनतंत्र होगा इस जनतंत्र के अंदर चुनाव होंगे चुनाव में जनता वोट डालेगी वोट डालके जनता अपनी सरकार चुनेगी वो सरकार लोगों के सपनों को पूरा करने के लिए काम करेंगे बीजेपी कोई पसंद नहीं है बीजेपी नहीं चाहती चुनाव हो बीजेपी चाहती है कि चुनाव खतम हो जाए चुनाव होने ही नहीं ची चुनाव गंदी बात है इनके साफ से चिनाव गलत बात है इनके साथ से MCD के अंदर 15 साल इन्होंने जम के लूटा लूटने के सारे दुनिया के रिकॉर्ड तोड़ दिये गिनीज बुक वालों की मीटिंग चल रही है कि भारती जन्ता पाड़ दो ना माने वाला है गिनीज बुक के अंदर MCD का और BJP वालों का शानदार इन्होंने पर्फार्मेंस किया है 15 साल के अंदर इन्होंने लूटने में कोई कसर नी छोड़ी लूटने के बाद जब जन्ता में तराही तराही मच गई लोग दुखी हो गए 15 साल के इनके शासन के बाद और जन्ता ने मन बना लिया कि इस बार इनको मज़ा चकाएंगे और गुसा जाहिर करेंगे चुनाव आयोग ने ऐलान कर दिया कि हमाज शाम को पांच बजे नौ तारिख को नौ मार्च को शाम को पांच बजे चुनाव की डेट्स की गोशना की जाएगी चार तारिख को परधान मंत्री के दफ्तर से फोन जाता है चिठी जाती है चुनाव कमिशनर को चुनाव रद कर दो पूरी दुनिया के अंदर आइस तक ऐसा नहीं होगा कि परधान मंत्री सीधे सीधे चुनाव कमिशनर को फोन करके और चिटी लिख के कहते है कि चुनाव रद करो इसलिए ये नफरत करते हैं बाबा साब अमिट कर से ये कहते हैं बाबा साब बेवेड कर नहीं होता तो जनतंतर नहीं होता इस देश के अंदर कल एक BJP का बड़ा नेता मिला बोला जी मैंने तो अपने BJP के बड़े निताओं को बोल दिया ये चुनाव वनाव का चक्कर छोड़ो MCD में भी N-DMC जैसा कर दो मैंने कहा इसका क्या मतलब है वो बोले जैसे N-DMC में चुनाव ही नहीं होते N-DMC में केंदर सरकार नॉमिनेट कर देती है बोले जी MCD में भी यही हो जाना जाए अध्यक्ष मौद है इनका बस चले ना इस देश के अंदर सारे रज्जों में और देश में चुनाव कराना बंद कर दे इसलिए ये नफरत करते हैं इसलिए बाबा साब अमबेड कर से नफरत करते हैं ये लोग बाबा साब अमबेड कर चुनाव की प्रक्रिया रखके गए थे इनका बस चले तो ये चुनाव कराना बंद कर दे कह रहे हैं हम तीनों MCD को यूनिफाई करना चाहते हैं अरे साथ साल थे तुम्हारे पास सो रहे थे क्या साथ साल से कहां से तुम लोग साथ साल से क्यों नहीं तुम लोग ने साथ क्यों नहीं तुम लोग यूनिफाई करने के लिए पैसे चाहिए हैं क्यों नहीं तुम लोग ने यूनिफाई किया साथ साल से चुनाव की एक घंटे पहले तुम लोग चिठ्थी लिख रहे हो अब सोके जागे हो कि अब यूनिफाई करोगे तो यूनिफाई नहीं करना चुनाव टालने है क्योंकि हार रहे हैं मेरी हाथ जोड़के बिनती है हार जित लगी रहती है कभी ये पार्टी हारती है कभी वो पार्टी हारती है आज बीजेपी है, कल बीजेपी हो ना हो, आज केजरी वाल है, कल केजरी वाल नहीं होगा, आज मोदी जी है, कल मोदी जी नहीं होगे, कोई बड़ा नहीं है, देश बड़ा है, मुल्क बड़ा है, कौम बड़ी है, समाज बड़ा है, देश को नहीं जुकने देना, देश को किसी भी हालत में देश में आज नी आने चाहिए ये लोग देश के साथ खिलवाड कर रहे हैं ये लोग सम्विधान के साथ खिलवाड कि हम युनिफाइ करना चाहते हैं उन्होंने एक चिठ्थी लिख दी चुनावायोग को कि हम तीनों MCD को यूनिफाय कर रहे हैं, इसलिए चुनाव टाल दो, चुनाव टाल दिया है, कल को दिसंबर में गुजरात के चुनाव हो रहे हैं, अब जनता कह रही है, यह गुजरात हारेंगे, अब अगर यह गुजरात हारेंगे, तो यह दस दिन पहले चिठ्थी लिख देंगे चुनाव आयोग को, कि हम गुजरात को और महाराष्टर को एक कर रहे हैं, इसलिए गुजरात के चुनाव टाल दो, गुजरात के चुनाव टल जाएंगे, अगली बार यह लोग सबाहारेंगे, चिठ्थी लिख देंगे, जी यह पारलिमेंटरी फॉर्म आफ सिस् कहते हैं, हम दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी हैं, हम तो जी दुनिया की सबसे छोटी पार्टी हैं, फिर भी डर गए तुम लोग? दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, दुनिया की सबसे छोटी पार्टी से डर के बाग गई, क्या कायर हो यार? हिम्मत है तो हिम्मत है तो चुनाओ लड़के दिखाओ बीजेपी वालो मान जाएंगे तुम हिम्मत है तो चुनाओ लड़के दिखाओ कहते हो 56 इंच का सीना है नहीं तो मान लो 56 इंच का सीना नहीं है नहीं तो मान लो कमरे में जब चाई पे ने आया आपने अमेर साथ अपना दुक शेर किया कि जब LG साब ने भाशन शुरू किया ये सारे खड़े हो गए नारे लगाने क्या कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो और पीछे से दो ज़ने कह रहे थे दारू की दुकाने बंद करो अब इनको भी नहीं पता है अज नारे किस चीज के लगाने ओपर से आया तो था उपर से आया तो था तो दो ज़ने कह रहे थे दारू की दुकान बंद करो आगे वाले कह रहे हैं कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो फिर दूसरे वाले ने अबे आज कश्मीर वाला नारा लगाना है तो जैसे रैलियों होती है उसमें कुछ टीवी वाले माइक लगा देते हैं कि हाँ जी किसलिया आयो तो वो यू यू देखता है किसलिया क्या हाल बना दिया इनका इस लिए थोड़ी राजनीते माय थे इसलिए थोड़ी राजनीते माय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बगली उस पिक्चर में एक सीन था कुछ लोग एक नेता के घर के सामने जाते हैं हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो नेता बाहर आता है क्या मांगे हैं तो सारे इक दूसरी की तरफ इनको पता ही नहीं क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनीती करने आये थे पिक्चरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे घर जाके बच्चे पुछेंगे पापा क्या काम करते हो पिक्चरों के पोस्टर लगाता हूं आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरन लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया आठ साल खरात कर दो विवेक अगनी होत्री के चर्णों में उनको शरन लेनी पड़ रही है बचालो बचालो अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे हैं कश्मीर फाइल्स टेक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टेक्स प्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौक है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन के अंदर टेक्स फ्री की क्या जरूरत है यूट्यूब पे क्यों ने डल कल एक मैंने अख़ब बाइसाब देखो यह फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोडो करोडो रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया आखे खोलो क्या कर रहे हो तु खोलो तुम लोग भेड बकरियों के तरह हांक रखा है पुरे बीजेपी वालों को भेड बकरियों के तरह हां कर रहे हैं एक दिन बोले तीन काक्रिशी कानून लेके आए हैं बहुत शानदार हैं और फिर नीचे मेसेज आया भी सारे जन्हें तारीफ करो मोदी जी की सारे बोले वाह मोदी जी वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सदन के अंदर इन लोगों ने उन तीनों कानून की खुब तारीफ की थी बोले क्या मास्टर स्ट्रोक है और क्या शानदार कानून लेक्या है एक साल के बाद फिर आया वह तीनों कानून वापस ले लिए बोलो फिर तारीफ करो मोदी जी की भई कानून बिकार थे मोदी जी क्या इसी सदन के अंदर इन लोगों ने इतनी बेशर्मी दिमाग पे ताला लगा रखा इन्होंने का वाह मोधी जी वाह क्या तीनों कानून खराब थे आपने वापस ले लिए अदेश को बचा लिया क्या Master's Group क्या हाल बना दिया आप लोगों का यार फिर थोड़े दिन बात बोले वही दारू की दुकानों के खिलाफ करो फिर सारे जैने दारू की दुकान बंद करो दारू की अब दारू ठीक हो गई अब दिली में आज कल तो शोर नहीं करते तुम लोग आप कश्मीर फाइल आ गई पहले क्रिशी का नूंद रोज काम दे रखा है तुमको कुछ ना कुछ उपर से आ जाता है काम दे रखा है आप दारू की दुकाने मेरा एक निवेदन है मेरे बीजेबी के साथियो से आप तो अपनी हो आप तो सबब मेरे छोटे भाई बड़े भाई विदूरी साब तो बड़े भाई है मेरे आप तो सारे अपने हो यार थोड़ा सा देश के बारे में सोचो यार थोड़ा देश के बारे में सोचो हिटलर भ आपको आपके बच्चों को नौकरी दी आपके घर में कोई खाने पेने का इंतिजाम करा आपकी बिछली का इंतिजाम करा केजरी वाल काम आता है आपके आपके भी घर के बच्छी फ्री कर रखी अ 알ाज्य स्कूल ठीक कर दिये, अस्पदाल ठीक कर दिये, आपके घर में कोई बिमारों केजरी वाल दवाई पहुचाता है, मोधी दवाई नहीं पहुचाता, केजरी वाल काम आया, मैं बीजेपी के सारे कारे करताओं से कहना चाता हूं, थोड़ा सा दिमाग खोलो, बीजेपी के सारे सपोर् आजाओ आपको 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 इज्जत मिलेगी सम्मान मिलेगा आपसे कता ही जुटे नारे ने लेगवाएंगे राष्ट निर्मान में आपको साथ लेंगे हम राष्ट निर्मान करेंगे आपके साथ मिलेंगे यह पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे जुटी फिल्मों के और जो भी करना हो कम से कमयार यह पिक्चर का प्रोमोशन करना तो बंद करो एक कंदे लगते हो तुम लोग अच्छ प्रोमोशन करने में लगा दिया कल लजी साथ की स्पीच पूरे देश ने सुनी लजी साथ को एक तरह से केंद्र सरकार का नुमाइंदा माना जाता है अय्याक लजी साथ के लजी साथ ने भी हमारी सरकार की कितनी तारीफ करी पचास परसेंट जीडी पी पांच साल के अंदर बढ़ गया, भारत में आज तक अभी किसी राज्यका निगा इतने शांदार काम दिल्ली सरकार ने की है कि केंदर सरकार द्वारा नियुक्त अलजी साहब ने भी दूसरी सरकार की आम आदमी पार्टी की सरकार की भुरी भुरी शब्दों में तारिफ की मैं अलजी साहब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं और इस धन्यव अब सिरी गुपाल रहे जी माने विखास मंत्री द्वारा प्रस्तु जन्यवाद प्रस्ता उपर सदन के सामने है माने कि यह सदन उप्ता जेपाल द्वारा दिलांग 23 मार्स 22 को विजान समा में दिये गए विवाशन के लिए उनके परती हार दिक अभार परकेट करता है यह प्रस्ता उप सदन के सामने है जो इसके पक्ष में हा कहें जो इसके विरोध में ना कहें हा पक जीता हा पक जीता प्रस्ता उपरित्वार माने उपराजपाल मौद्य को इसकी सूचना दे दिजाए